आइए इसकी अगली विशेषता की ओर बढ़ते हैं। अगली विशेषता है व्यवसाय अभिमुखी। बिल्कुल ये बिजनेस ओरिएंटेड होते हैं। भाई बिजनेसमैन है तो बिजनेस ओरिएंटेड होगा ही। कहाँ से उसको प्रॉफिट मिले और क्या चीज़ है जो लोगों को अपनी ओर आकर्षित करे। आपने देखा हो कई बार सेल्स भी लगते हैं, ये लोग बहुत बार स्टॉक क्लियरेंस भी करते हैं, है ना। तो क्या अलग-अलग तरीके से उद्यमी अपना व्यवहार करता है कि कस्टमर को एनी how अपनी तरफ अट्रैक्ट करना है और अपने द्वारा जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट है उनको सेल आउट करना है। ठीक है, बहुत बड़े-बड़े ब्रांड्स आपने देखे होंगे कि कई बार सेल लगाते हैं, डिस्काउंट, या आपने ऑनलाइन शॉपिंग भी आजकल देख रहे हैं, उसमें भी क्या चलता है कि फाइव डेज़ मेला चलता है या सिक्स डेज़ या दिवाली ऑफ़र चलते हैं। तो इसमें क्या होता है कि लोगों को ऑफ़र प्लान किए जाते हैं, दिए जाते हैं और fifty percent discount, twenty percent discount, seventy percent discount में प्रोडक्ट सेल किया जाता है। तो ये सब क्या है? ये सब बिजनेस ओरिएंटेड प्लान्स हैं, है ना, कि किस तरीके से कस्टमर्स को अपने प्रोडक्ट्स को सेल किया जाए, कस्टमर्स तक किस तरीके से पहुंचा जाए। ठीक है, तो उद्यमी जो होता है बिजनेस ओरिएंटेड भी होता है। अगले कैरेक्टरिस्टिक की ओर चलते हैं, यानी अगली विशेषता को देखते हैं जो कि आपकी स्क्रीन पर इस प्रकार है। अगली जो विशेषता है वो कहता है भूमिका रूपांतरण प्रक्रिया, यानी प्रोसेस ऑफ रोल ट्रांसफॉर्मेशन। बिल्कुल सही बात है। तो किस प्रकार से होती है ये? ये लोग क्या करते हैं, ऐसे कार्यों को निष्पादित करते हैं जिससे कि इनकी एक अच्छी खासी साख जो है बाजार में बनती है। मतलब अब जैसे आप बहुत बड़े-बड़े लोगों को देखेंगे, धीरूभाई अंबानी हो गए, ठीक है, टाटा बिरला ग्रुप के आ, सर हो गए, तो ये लोग और रिलायंस से जुड़े हुए जितने भी बड़े-बड़े डिग्नेटरीज हैं या हम कह सकते हैं जो उनसे व्यापारी जुड़े हुए हैं लोग, ये सारे लोग जो उच्च पदों पर हैं, बड़े-बड़े उद्यमी हैं, ये एक रोल मॉडल की तरह काम करते हैं। एक इनकी अलग से भूमिका होती है जो इनके एक लिविंग पैटर्न को लोग फॉलो करने लगते हैं, क्योंकि ये लोग अपने लिए कुछ डिसिप्लिन्स यानी कुछ ऐसे जीवन जीने के तरीकों को बनाते हैं जिससे कि क्या होता है, लोग उनको फॉलो करें। तो ये भूमिका रूपांतरण की प्रक्रिया में भी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि अगर ये खुद डिसिप्लिन में नहीं होंगे तो इतने बड़े मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को या उतने बड़े उद्यम को वो डिसिप्लिन में कैसे लेके आएंगे। तो जो रोल ट्रांसफॉर्मेशन वाली बात होती है तो ये इनके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि तभी इनकी साख जो है वो मार्केट में बनी रहेगी। अगली एक, एक और बिंदु है जो कहता है कि परिणाम जनित व्यवहार, बिल्कुल ये रिजल्ट ओरिएंटेड बिहेवियर होता। आप लोगों ने कई बार मूवीज़ में देखा होगा कि बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां, एमएनसीज जो क्या है मीटिंग्स करती रहती है, उस पर बड़े बड़े ग्राफ्स दिखते रहते हैं। वो क्या देखते हैं? कभी आपने सोचा है कि हम जब मूवी में देख रहे हैं तो एमएनसी कंपनी का एक दृश्य दिखा रहा है जहाँ पे प्रेजेंटेशन चल रहा है और पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के थ्रू वो ग्राफ पिक्टोरियल डिस्क्रिप्शन चल रहा है, कोई वहाँ पे या तो कोई मैनेजर है या कोई लेडी है जो खड़ी होकर के उस पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को क्या कर रही है, डिस्क्राइब कर रही है। वो ग्राफ क्या समझाता है? रिजल्ट्स कि उनका जो बिजनेस है वो पहले कहाँ था और अब कहाँ है, और अगर वेरिएशन आया है तो कब आया है और क्यों आया है, इन वेरिएशंस पे वो कैसे वर्क कर सकते हैं, ठीक है, और अगर प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो इनको कैसे सॉर्ट आउट कर सकता है, ठीक है, इन सारी चीज़ों पे डिस्क्रिप्शन होता होगा। मूवी में वो आपके लिए सीन है, बट पर्टिकुलरली किसी बिजनेस के लिए वो एक्चुअली हैपनिंग थिंग है, मतलब वो होता ही है, वो करते ही हैं, क्योंकि ये जो होते हैं एक बिजनेस ओरिएंटेड पीपल होते हैं, जैसे कि मैंने पहले बताया कि व्यावसायिक अभिमुखी होते हैं, साथ ही साथ ये रिजल्ट ओरिएंटेड बिहेवियर भी होता है इनका। क्यों भाई बिजनेस कर रहे हैं, अगर रिजल्ट प्रॉपर नहीं आएगा, बिजनेस फेलियर में चल जाएगा, तो फिर ये उद्यमी कहाँ बन पाएंगे। तो रिजल्ट ओरिएंटेड बिहेवियर भी होता है इनका। अगला बिंदु कहता है वातावरण प्रेरित प्रक्रिया। बिल्कुल सही बात है, जो इनकी प्रक्रिया होती है वो है वो वातावरण प्रेरित प्रक्रिया होती है। ये न केवल राजनैतिक, आर्थिक, सामाजिक, है ना, और देश में या समाज में जितनी अलग-अलग प्रक्रियाएं होती हैं सबको लेके चलते हैं, किसी भी एक फील्ड को ये छोड़ते नहीं हैं, क्योंकि जो लास्ट एट the end जो एक व्यापारी हो, व्यवसायी हो, उद्यमी हो, वो समाज से जुड़ा हुआ है, तो उसको समाज में अपने वापस कुछ ना कुछ देना ही, उसको एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो जो वातावरण, जो प्रेरित प्रक्रियाएं हैं, उसको इसे ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है, जैसे शासन द्वारा बनाए गए कानून, ठीक है, समाज के वातावरण को स्वच्छ रखना ज़रूरी है, है ना। तो इनके मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से अगर कुछ बाहर निकल रहा है जो कि वातावरण को प्रदूषित कर सकता है, तो उसका निष्कासन कैसे किया जाए कि उससे आसपास के लोगों को सुरक्षित जीवन मिले। साथ ही साथ शिक्षा और ऐसी बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिन पर इनकी पैनी नज़र होती है, क्योंकि इन सब चीज़ों को लेकर के चलना इनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। क्योंकि एक उद्यमी जो होता है वो सोसाइटी का पार्ट होता है, वो सोसाइटी से बहुत सारी चीज़ें लेकर के एक उद्यमी बनता है, है ना। तो सोसाइटी को भी एक बहुत अच्छे रिजल्ट्स देना इनका महत्वपूर्ण काम होता है।
अगली जो हम कैरेक्टरिस्टिक की तरफ बढ़ते हैं, अगली विशेषता कहती है कि प्रबंध उद्यमिता का माध्यम है, मैनेजमेंट is the medium और व्हीकल ऑफ ENTREPRENEURSHIP. बिल्कुल सही बात है, बिना मैनेजमेंट के तो छोटा सा काम नहीं हो सकता, हम अपनी पढ़ाई नहीं कर सकते, है ना। हम अपने रोज़मर्रा का जो जीवन है अगर उसमें हम प्लान नहीं करेंगे तो वो थोड़ा सा अस्त व्यस्त हो जाता है। तो जब उद्यमी इतना बड़ा व्यवसाय चला रहा है तो उसे मैनेजमेंट ज़रूरी है, क्योंकि इतनी सारी चीज़ों को मैनेज करना है, उन्हें प्लानिंग करना है, ऑर्गेनाइजिंग करना है, स्टाफिंग करना है, डायरेक्टिंग करना है, कलेक्टिंग करना है, सब कुछ करना है, है ना। मतलब हर चीज़ को देख के चलना है कि वातावरण से हमें क्या मिल रहा है, हम अपने कार्य को किस तरीके से बढ़ाएंगे, हम लोगों को कहाँ से अरेंज करेंगे, रिसोर्सेस यानी संसाधन कहाँ से मिलेंगे, अब उन संसाधनों को लगने वाली मशीनें कहाँ से हम मिलेंगी, उसको कहाँ लगाएंगे, वहाँ पे प्रोसेस कैसे चालू होगा, अब जो आउटकम आया है या हम कह सकते हैं अंतिम उत्पाद हमको मिला है, वो अंतिम उत्पाद को किस तरीके तक हम कस्टमर तक पहुंचाएंगे, ये सारी चीज़ें, सारी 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 चीज़ें इंक्लूड है इसमें। तो ये सारी चीज़ें प्रबंध के अंतर्गत आती हैं। तो एक उद्यमी जो होता है उसको इन सारी चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। अगली विशेषता है सार्वभौमिक प्रक्रिया है, एक यूनिवर्सल एक्टिविटी है। क्या, कौन सी यूनिवर्सल एक्टिविटी है? उद्यमिता एक यूनिवर्सल एक्टिविटी है, क्योंकि इसमें जो है शिक्षा, अनुसंधान, सामाजिक, आर्थिक, खेल कूद, राजनीतिक, सारी सारी फील्ड्स जो हैं इंक्लूड होती हैं, है ना। तो एक ये यूनिवर्सल एक्टिविटी है, तो उद्यमिता हर जगह है। मैंने आपको बताया ना, बहुत सारे एग्जाम्पल्स लेके बताया छोटे छोटे कि कहाँ कहाँ उद्यमिता हो सकती है। तो ये जो जितनी चीज़ें मैंने अभी आपको काउंट कराई हैं, गिनाई, इन सारी चीज़ों में भी उद्यमिता इन्वॉल्व होती है। अगले कैरेक्टरिस्टिक की ओर बढ़ते हैं। अगला कैरेक्टरिस्टिक कहता है संसाधनों का सर्वोत्तम उपयोग। तो एक उद्यमी जो होता है एक बहुत अच्छा मैनेजर होता है, ये जो है लिमिटेड रिसोर्सेस में किस तरीके से अपने काम को अच्छे से करना है, इसका सबसे बड़ा एक गुण होता है इसमें, ठीक है, हम कह सकते हैं एक बिग क्वालिटी होती है उनमें। तो जैसे कि यहाँ पे आपको एक, अ, कैरेक्टरिस्टिक दिख रहा है कि ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, यानी संसाधनों का सर्वोत्तम उपयोग। तो ये सबसे बड़ा गुण है इनका कि जितने भी रिसोर्सेज अवेलेबल हैं उनका किस तरीके से अच्छे से उपयोग किया जाए और जो ऑब्जेक्टिव सेट किया है या जो गोल सेट किया है उसको किस तरीके से अचीव किया जाए। अगला जो विशेषता है, अगली विशेषता हम कह सकते हैं वो है पेशेवर क्रिया। बिल्कुल ये बिल्कुल प्रोफेशनल होते हैं। अ, अगर हम इनकी बात करें तो ये इतने प्रोफेशनल होते हैं कि अपने डे टू डे लाइफ में, अपने फैमिली, अपने अपने वर्किंग कल्चर में एक बहुत बड़ा डिफरेंस रखते हैं, क्योंकि अगर ये प्रोफेशनल नहीं रहेंगे तो इतने बड़े उद्यम को चलाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। वहाँ पे डिसिप्लिन मेंटेन करना मुश्किल हो जाएगा, लोगों के बीच समानता बनाए रखना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि अगर वो प्रोफेशनल नहीं रहेंगे तो बायसनेस आ जाएगा ना। बायसनेस मतलब किसी एक की तरफ झुकाव, है ना। तो इस स्थिति में क्या होगा, काम ठीक से नहीं होगा। तो इनका प्रोफेशनल होना बहुत ज़रूरी है। प्रोफेशनली डिसीजन लेना, प्रोफेशनली लोगों को और चीज़ों को समझना और उनके बीच अंतर करना, ये इनका मुख्य गुण मान सकते हैं। अंतिम जो इसकी विशेषता है वो हम समझ सकते हैं, वो है उद्यमिता एक अंतः प्रेरणा है, यानी एक इंटरनल मोटिवेशन है। ये अंदर से आती है कि नहीं हमको ये काम करना, ये कोई बाहर से की हुई प्रेरणा नहीं है या डाली गई ज़बरदस्ती थोपी गई प्रेरणा नहीं होती है। ये इंटरनल मोटिवेशन होता है कि हमको कुछ नया करना है, हमको कुछ नया अचीव करना है, हमको समाज के सामने एक नया आना है, एक नया व्यवसाय का उद्गम करना है, कुछ नया करके दिखाना है और मार्केट में एक नई अपनी प्लेस वैल्यू बनानी है। तो ये जो इनकी मोटिवेशन होता है, जो इनकी प्रेरणा होती है, वो अंतः प्रेरणा होती है। तो बच्चों, इस तरीके से हमने उद्यमिता की विशेषताओं के बारे में जाना है। आइए हम इसके बाद इसके महत्व के बारे में चर्चा करते हैं और महत्व को अच्छे से जानने की कोशिश करते हैं। उद्यमिता की आवश्यकता या महत्व के बारे में चर्चा कर रहे हैं हम। उद्यमिता की आवश्यकता क्यों है या इसका क्या महत्व है? जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो उद्यमिता है ये कौशल है, है ना। ये देश की सामाजिक तथा आर्थिक स्थिति को मजबूत करने में इसका महत्वपूर्ण योगदान है। अब किस तरीके से योगदान है मैम, आप लोग ये क्वेश्चन पूछेंगे। भाई ये जो उद्यमिता है ये क्या करता है? ये सबसे पहले एक इंडस्ट्री डेवलप हुई, उससे क्या हुआ, लोगों को रोजगार मिला, रोजगार मिला, उससे क्या हुआ, लोगों का जीवन स्तर सुधरा, है ना, उनकी इनकम बढ़ी, आर्थिक स्थिति सुधरी। अब क्या केवल उनकी ही आर्थिक स्थिति सुधरी है? बिल्कुल नहीं, उनके साथ साथ देश की भी आर्थिक स्थिति सुधरी है। अब उद्यमिता का क्या कार्य यहीं तक है, यही इतना ही महत्व है? बिल्कुल नहीं। इसके साथ साथ क्या महत्व हो सकता है? अब ये जो उद्यमी होते हैं अलग-अलग अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ यानी सामाजिक जो उनकी जिम्मेदारियां हैं उनका वहन करते हैं, ठीक है, जैसे स्कूल बनाना, हॉस्पिटल बनाना, तो ये सब भी क्या करते हैं, उसके महत्व को दर्शाते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद बात आती है कि क्या इनका महत्व यहीं ख़त्म हो जाता है? बिल्कुल नहीं। एक इनका सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं ये, जब इन उद्यमियों ने रूरल एरिया में यानी गांव क्षेत्र में क्या किया था, छोटे-छोटे गृह उद्योग और कुटीर उद्योग का प्रारंभ किया, है ना, और वहाँ से लोगों को और अधिक रोजगार मिला, शहरों में रोज़गार मिला, that is different thing, ठीक है, लेकिन गाँव के लोगों को भी अब वो क्या कर रहे हैं, रोज़गार दे रहे हैं। और अपना जो कल्चर है जो एक गाँव तक सीमित था, अब वो गाँव से उठकर शहरों में ही नहीं आया है, बल्कि अब वो विदेशों में भी एक्सपोर्ट किया जा रहा है या भेजा जा रहा है। और उससे क्या हो रहा है, एक इंटरनेशनल बिजनेस को महत्व मिलता है। आप देखते होंगे बहुत सारे क्राफ्ट मेले लगते हैं जहाँ पे आप लोग विज़िट करने जाते हैं और ऐसे बहुत सारी प्रदर्शनियाँ आयोजित की जाती हैं जहाँ पर क्या होता है, दूर देश विदेश के लोग आते हैं और ऐसे बहुत सारे ट्रैवलिंग एजेंसीज़ हैं जो क्या करते हैं, इस तरह के मेलों में उन लोगों को लाते हैं और यहाँ के आर्ट एंड क्राफ्ट की चीज़ों को दिखा करके वो प्रोत्साहित करते हैं, मोटिवेट करते हैं कि उनको परचेज़ करें, जिससे कि इन लोगों के रोज़गार में बढ़ावा भी मिलता है। साथ ही साथ देश की खूबसूरती, देश का कल्चर जो है दूसरे देशों तक पहुंचता है और बाहर की जो करेंसी है वो देश में भी आती है, एक अच्छी इनकम जनरेट होती है। तो केवल यहाँ के लोगों को रोज़गार नहीं मिलता, उनकी आर्थिक स्थिति नहीं मजबूत होती केवल, बल्कि साथ ही साथ देश की आर्थिक स्थिति भी मजबूत होती है। तो ये जो कुछ मैंने बताया आपको कि इस तरीके से उद्यमिता की आवश्यकता हमको महसूस होती है और साथ ही यही वो महत्व है जिसके कारण अब हम ये जानते हैं कि उद्यमिता क्यों आवश्यक है। आइए कुछ बिंदुओं के माध्यम से इसे हम और अच्छे तरीके से जानने समझने की कोशिश करते हैं। उद्यमिता का महत्व हम देख रहे हैं, उसमें आप पहला बिंदु देख रहे हैं। पहला बिंदु है स्वरोजगार प्रदायक यानी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड। अब ये क्या करते हैं, केवल खुद को रोजगार नहीं देते, खुद को मतलब स्वयं को, बिल्कुल सही बात है, खुद के लिए भी इनकम जनरेट करते हैं, साथ ही साथ बहुत बड़े ग्रुप के लिए, क्योंकि जिन एम्प्लॉयर एम्प्लॉयज़ को ये रखेंगे, मतलब अपने साथ काम करने के लिए जिनको रखेंगे, चाहे वो लेबर हो, चाहे वो ए ग्रेड व्यक्ति हो, चाहे उसके ऊपर लेवल का मैनेजमेंट का व्यक्ति हो, जिन लोगों को अपने साथ काम पे रखेंगे सबको ये लोग क्या कर रहे हैं, एम्प्लॉयमेंट दे रहे हैं। तो देश के बहुत बड़ी जनता जो बेरोजगार बैठी थी उसको रोजगार देने का काम क्या करते हैं, ये उद्यमी करते हैं। दूसरा महत्व है आर्थिक शक्ति के केंद्रीकरण का विकेंद्रीकरण करते हैं, बिल्कुल डिसेंट्रलाइज ऑफ इकोनॉमिक पावर। अगर मार्केट में ऐसा कोई व्यक्ति है जिसने पूरे आर्थिक शक्ति को केंद्रित कर लिया है, तो ये वो व्यक्ति हैं जो उसको डिसेंट्रलाइज करते हैं, विकेंद्रित करते हैं। क्योंकि क्या होता है, अभी तक आर्थिक उन्नति का पूरा जो श्रेय था किसी एक व्यक्ति को जा रहा था, लेकिन अब ये ऐसे कई उद्यमी स्थापित हो गए जिन्होंने देश की आर्थिक स्थिति को सुधारने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। तो क्या हो रहा है कि आर्थिक स्थिति के विकेंद्रीकरण की बात यहाँ पे स्पष्ट हो रही है, ठीक है। तीसरा महत्व है सफल इकाइयों की स्थापना के लिए, तो टू एस्टैब्लिश सक्सेसफुल यूनिट्स। आपने बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस के नाम सुने हैं जो कि एक सफल ऑर्गेनाइजेशन है या सफल इकाई है, जैसे Tata Birla group, Reliance group and बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स हैं जो कि एक सफल इकाई की तरह कार्य करते हैं और ये केवल किसी एक यूनिट मतलब एक स्पेसिफिक फ़ील्ड में काम नहीं करते, है ना? ये अलग अलग फील्ड्स में भी काम करते हैं मतलब अलग अलग तरीके के काम भी ये करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल इन्होंने क्या किया, एक सुपरमार्केट जैसा पैटर्न स्टार्ट कर दिया या फिर कपड़ों में भी इन्होंने व्यवसाय स्टार्ट कर दिया, ठीक है। उसके अलावा ऐसे बहुत सारे यूनिट्स हैं जिनकी या फील्ड्स हैं जिनमें ये अपना कार्य करते हैं। इसके बाद बात आती है संतुलित आर्थिक विकास के लिए, तो टू बैलेंस इकोनॉमिक डेवलपमेंट। बिल्कुल जैसे कि मैं पहले से कहती आ रही हूँ कि ये वो लोग हैं जो कि इकोनॉमिक बैलेंस की बात करते हैं, इनके लिए कोई भी व्यक्ति बड़ा या छोटा नहीं है, ठीक है। अब ये क्या कर रहे हैं, सबको सर्व कर रहे हैं according to to their education, their qualification. मतलब जिनकी जो भी क्वालिफिकेशन है, अगर कोई पोस्ट है जिसमें कि वेल क्वालिफाइड पर्सन यानी ज़्यादा पढ़े लिखे लोगों की ज़रूरत है तो वो उनको वहाँ नौकरी मिलेगी। अब क्या जो कोई पोस्ट है जहाँ पर कम पढ़े लिखों की या लेबर्स की आवश्यकता है तो उनको वहाँ नौकरी मिलेगी। मतलब differentiation on the basis of their education and qualification नहीं होता है। जो बात होती है कि आर्थिक विकास सबको मिलेगा, है ना, जो सब अपने अपने लेवल पे काम करेंगे। देखिए क्राइटेरिया अगर हम देखें तो सारे लोग एक जैसे नहीं हो सकते ना, हमारी पाँचों उंगलियाँ बराबर हैं क्या? हमारी पाँचों उंगलियाँ बराबर नहीं है। तो वैसे ही इस पृथ्वी पर रहने वाला हर व्यक्ति एक जैसा नहीं है, है ना। किसी घर के दो बच्चे एक जैसे हैं क्या? नहीं, उनमें भी डिफरेंस है ना। सो क्या होता है, सब अपनी अपनी प्रतिभा के अनुसार ही अपनी जीविकोपार्जन कर रहे हैं। तो वही बात यहाँ पे भी है, लेकिन इनका जो कार्य है वो इनका यह कार्य है कि एक आर्थिक संतुलन बनाए रखना है। मतलब अगर प्रॉफिट्स हो रहा है तो वो प्रॉफिट्स को क्या करना है, लाभ हो रहा है तो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना है अकॉर्डिंग टू their performance, या उनके कार्यों के अनुसार उनको क्या करना है, वो जो लाभ हो रहा है वो बोनस के रूप में या एक्स्ट्रा फंड के रूप में उनको देना है। अगला महत्व है उद्यमीय प्रवृत्तियाँ विकसित करने के लिए, टू डेवलप एंटरप्रेन्योर टेंडेंसीज। बिल्कुल सही बात है, ये जो एंटरप्रेन्योर होते हैं ये कई प्रकार के ट्रेनिंग प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करते हैं ताकि उनसे जुड़े हुए लोगों में इस तरह की टेंडेंसीज का विकास हो सके, लोगों में ये इस तरह का इंटरनल मोटिवेशन है ना, अंतर प्रवृत्तियाँ जागृत हो सके, वो आंतरिक रूप से मोटिवेटेड हों कि नहीं हमें भी एक नए उद्यम की स्थापना करनी है, एक नए कॉन्सेप्ट पे काम करना है, स्वरोजगार के साथ साथ बहुत सारे लोगों को रोजगार प्रदान करना है और देश के आर्थिक विकास में एक महत्वपूर्ण योगदान भी देना है। तो इस चीज़ के लिए ये लोग बहुत सारे ट्रेनिंग प्रोग्राम भी ऑर्गेनाइज करते हैं और एक रोल मॉडल की तरह कार्य करते हैं जिनसे कि एक उद्यमी प्रवृत्ति का विकास उनसे जुड़े हुए लोगों में अपने आप शुरू हो जाता है।
फिर बात आती है नव प्रवर्तन के लिए टू इनोवेशन। बिल्कुल सही बात है, ये जो उद्यमी होते हैं बहुत बड़े इनोवेटिव पीपल होते हैं, ये कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ नया आ, करने की कोशिश करते रहते हैं। जैसे कि मैंने बहुत सारे उदाहरणों के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश की है कि हर जगह वो कुछ नया लाने की कोशिश करते हैं, जैसे कस्टमर अट्रैक्ट हो, है ना, कस्टमर उनके पास आए और कस्टमर की जो मांग है, सबसे बड़ी बात कस्टमर में वो नीड डेवलप हो, बने, है ना, और कस्टमर की जब नीड बनेगी या डेवलप होगी तब वो उनको सेटिस्फाई करते हैं। अगले बिंदु की ओर आगे चलते हैं और वो है रोजगार के अवसरों में वृद्धि के लिए, बिल्कुल टू इंक्रीज एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी, मतलब कि लोगों को अवसर देते हैं कि भाई आप एम्प्लॉय हो जाइए, आपको रोज़गार मिल रहा है। अब रोज़गार मिल रहा है तो बट ऑब्वियस ये है कि उनकी अर्निंग बढ़ेगी और उनके जीवन स्तर में क्या होगी, वृद्धि होगी। मान लीजिए वो उनकी जो जो भी तनख्वाह थी या आमदनी थी पहले उतनी नहीं होगी, जो कि अब बढ़ करके थोड़ी ऊपर चली गई होगी, यानी उनकी आमदनी अच्छी हो गई होगी। तो ये सात पॉइंट्स हमने अभी डिस्कस किए, आइए इसके आगे के पॉइंट्स हम डिस्कस करते हैं। आठवां जो महत्व है वो कहता है उपलब्ध संसाधनों का सर्वोत्तम उपयोग। बिल्कुल सही बात है कि जितने भी रिसोर्सेस यानी संसाधन उपलब्ध हैं उनका सर्वोत्तम उपयोग करना, उसका ऑप्टिमम यूज़ करना, ठीक है, कि कितने अच्छी तरीके से उसका इस्तेमाल करें ताकि लिमिटेड रिसोर्सेज में भी वो अपने ऑब्जेक्टिव या गोल जो भी उन्होंने डिसाइड किया हुआ है उसको वो प्राप्त कर सके, है ना, ठीक है। फिर बात आती है आत्मनिर्भरता के लिए टू सेल्फ डिपेंडेंट, क्योंकि देखिए भैया आप लोग हमेशा सोचते होंगे सेल्फ डिपेंडेंट होना मतलब क्या, अपने पैरों पे खड़ा होना, तो अपने पैरों पे तो छोटा बच्चा भी खड़ा हो जाता है, तो क्या वो सेल्फ डिपेंडेंट है? नहीं, सेल्फ डिपेंडेंट का मतलब ये होता है कि अपने रोज़मर्रा के खर्चों को और अपनी ज़रूरतों को हम खुद पूरा कर सकें, उसके लिए हम किसी और पर निर्भर नहीं रहें। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम छोटे हैं, ठीक है, तो हम क्या किस पर निर्भर करते हैं अपने खर्चों के लिए? स्कूल की फ़ीस देनी है, कॉलेज की फ़ीस देनी है, कपड़े चाहिए, बसें चाहिए, बुक्स चाहिए, कॉपीज़ चाहिए, बहुत सारी ज़रूरतें हैं। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, पेरेंट्स पे डिपेंडेंट होते हैं। हम थोड़े से बड़े हो जाते हैं, फिर हम क्या करते हैं, जॉब करते हैं। अगर हम व्यवसायी बनना चाहते हैं, हमने व्यवसाय शुरू कर दिया, तो अगर अच्छी अर्निंग आने लग गई तो फिर क्या होगा, अब हम क्या हो जाएंगे, सेल्फ डिपेंडेंट हो जाएंगे। तो सेल्फ डिपेंडेंट का मतलब समझ गए हम। तो ये वो लोग होते हैं जो लोगों को आत्मनिर्भर होने में मदद करते हैं। फिर बात आती है कि आर्थिक एवं सामाजिक समस्याओं को कम करने के लिए, बिल्कुल to minimise socio economic problems, लोगों का जीवन स्तर सुधारेंगे। कैसे सुधारेंगे? उनको रोज़गार दे करके, ठीक है, समाज में ऐसी बहुत सारी अलग अलग प्रॉब्लम्स हैं जिनको एज ए रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर के ये दूर करते हैं। ऐसे स्कूल्स बनाना जहाँ पर गरीब बच्चों को कम फीस दे करके अच्छा शिक्षण मिल सके, ऐसे हॉस्पिटल्स बनाना जहाँ पे एज ए ट्रस्टी ये लोग काम करते हैं और जो बड़े बड़े ऑपरेशंस होते हैं उसको क्या करना, उनमें कम फीस लेकर के या 50 परसेंट ये पे करते हैं और 50 परसेंट जो है वो पेशेंट के परिवारजन करते हैं, जिससे कि कम पैसे में ही उनका क्या हो जाता है, उनको वो सर्विसेज मिलती हैं। तो ऐसे बहुत सारी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ये प्ले पे करते हैं समाज के लिए और जो समाज की समस्याएँ हैं, सामाजिक और आर्थिक दोनों समस्याएँ, उनको दूर करने का प्रयत्न करते हैं। फिर बात आती है औद्योगिक वातावरण विकसित करने के लिए, टू डेवलप इंडस्ट्रियल एनवायरनमेंट। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि इंडस्ट्री रहेगी तभी लोगों को रोज़गार मिलेगा और लोगों को रोज़गार मिलेगा तो उनका जीवन स्तर सुधरेगा। तो कैसे औद्योगिक वातावरण विकसित करेंगे? शिक्षा का स्तर सुधारेंगे, उस तरह की शिक्षण संस्थाओं को खोलेंगे जिस जहाँ पे उनको इस तरह का ज्ञान प्राप्त हो। साथ ही साथ एक प्रैक्टिकल जो कह सकते हैं वातावरण प्रदान करेंगे जहाँ पे जो शिक्षार्थी हैं या विद्यार्थी हैं उस तरह की जो शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं उनको चीज़ों को समझने का, ऑब्जर्व करने का एक आ, मतलब प्रॉपर तरीका मिले और वो उन चीज़ों को समझ सके और आगे इन फ्यूचर जब वो अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर ले तो उस तरह के औद्योगिक वातावरण को विकास करने में इन जो ऑलरेडी उद्यमी बन चुके हैं या उद्यमी हैं उनको आगे मदद कर सके या उनके बताए हुए राहों पर चल सके। तो बच्चों ये थे वो महत्व जिनके बारे में हम चर्चा कर रहे थे और हमने देखा कि एक उद्यमी है वो कितना इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे जीवन में सुधार लाने में या देश में सुधार लाने में या समाज की आर्थिक स्थिति को सुधारने में एक उद्यमी का कितना इम्पोर्टेंट रोल है। आइए अब हम देखते हैं उद्यमिता विकास को समझते हैं कि उद्यमिता विकास क्या है। जो उद्यमिता विकास है वो किसी व्यक्ति को उसके उद्यमी लक्ष्य की पूर्ति करने एवं एक प्रभावशाली उद्यमी भूमिका निभाने हेतु आवश्यक योग्यता, कला, चातुर्य एवं कौशल है को प्राप्त करने में सहायता करता है। एक विद्वान हैं, उनके अनुसार ऐसे व्यक्तियों के लिए जिनमें संभावित उद्यमिता के गुण छिपे रहते हैं उन्हें उद्यमी प्रवृत्तियों के विकास को ही उद्यमिता विकास कहा जाता है।
अगर हम इसको निष्कर्ष में समझें तो अगर कोई व्यक्ति उसमें इस तरह के गुण पाए जाते हैं कि वो एक उद्यमी इन फ्यूचर बन सकता है और उसके गुणों को हम प्रोत्साहित करें, बढ़ावा दें और और निखारें और आगे चल के वो उन गुणों की वजह से एक अच्छा उद्यमी बनता है, तो इसे हम उद्यमिता विकास कहेंगे। अब उद्यमिता विकास में कौन-कौन से गुण होने चाहिए, या हम कह सकते हैं एक विकसित उद्यमी में कौन-कौन से ऐसे गुण पाए जाते हैं जिनका विकास जरूरी है। तो आइए देखते हैं कि वो गुण कौन-कौन से हैं। ये कुछ गुण हैं जो आपकी स्क्रीन पर। पहला पहला गुण है साहस। बिल्कुल ये साहसी प्रवृत्ति के होने चाहिए। अगर कोई डिसीजन लेना है तो उनमें वो साहस होना चाहिए कि नहीं, हम ये डिसीजन ले सकते हैं। अगर उसके जो भी लूप होल्स होंगे या उनका जो डिसीजन लिया गया है उसके जो लॉस हैं अगर होते हैं तो उनको बियर करने की क्षमता उनमें भी होनी चाहिए, मतलब झेलने की, और प्रॉफिट है अगर कुछ अच्छी बातें हैं उनसे जुड़ी हुई तो भी उसको झेलने की क्षमता उनमें होनी चाहिए। तो वो साहसी प्रवृत्ति के ओवरऑल होने चाहिए। दूसरा गुण आता है पहलपन स्वभाव, मतलब उनको इनोवेटिव होना चाहिए, अब आगे आकर कोई एक्टिविटी प्लान करनी चाहिए और आगे आकर के उन कार्यों को करना चाहिए। तो देखिए साहसी होना है और पहलपन का गुण पाना चाहिए। दूसरा जोखिम वहन करने की क्षमता होनी चाहिए, रिस्क टेकर होना चाहिए, क्योंकि देखिए उद्यमी का रिस्क टेकर होना बहुत ज़रूरी है। अगर उद्यमी रिस्क टेकर नहीं होगा तो वो उद्यमी बन ही नहीं सकता। लेकिन रिस्क कितना लेवल पे लेना है, ये एक समझ की बात है कि कितना रिस्क लेना है जितना हम अफोर्ड कर सकते हैं और किस प्रकार का लेना है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो रिस्क टेकर केवल ऐसे ही अंधे में नहीं चलते कि बस ले लिया देखा जाएगा, नहीं। ये जो रिस्क लेते हैं प्रॉपर मार्केट रिसर्च के बाद ही रिस्क लेते हैं कि जिसमें इनकी पूरा पूरी कोशिश होती है कि ये जो रिस्क ले रहे हैं या इन्होंने जो डिसीज़न लिया है, निर्णय लिया है व्यवसाय से लेकर के, वो कहीं ना कहीं जा कर के सक्सेसफुल हो। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि एक बहुत बड़े जोखिम लेने वाले व्यक्ति भी होते हैं, इनमें जोखिम लेने की क्षमता बहुत अच्छी होती है। फिर बात आती है ये नई सोच या व्यवहार, बिल्कुल इनका एक नया सोचने का तरीका होता है। किसी भी पुरानी चीज़ को लेकर के बहुत दिनों तक वो उसी सोच में नहीं रहते, हर हमेशा मार्केट के ट्रेंड के अनुसार ये अपनी सोच को तथा अपने व्यवहार को बदलते रहते हैं। फिर बात आती है पक्का इरादा, ये अपने काम के लिए बहुत ही ज़्यादा डिटरमाइंड होते हैं, इनका इरादा पक्का होता है। अगर इन्होंने कुछ सोच लिया है तो इन ये वो उसको करके ही रहेंगे। ठीक है, आपने बहुत सारे स्टार्टअप्स देखे होंगे जो कि अलग-अलग बेसिस पे होते हैं। तो जब कब कोई स्टार्टअप स्टार्ट कर रहे हैं तो कुछ प्रॉपर प्लानिंग के साथ कर रहे हैं, कुछ सोचा है तो उसको एंड तक ले जाना ही एक डिटर्मिनेशन दिखाता है कि जो सोचा है उसको किया है, है ना। तो ये लोग जो होते हैं एक डिटरमाइंड व्यक्ति होते हैं। दूसरा व्यू रचना दृष्टि, इनका स्ट्रैटेजिक विजन होता है। ये किसी भी काम को करने से पहले प्रॉपर स्ट्रैटेजी बनाते हैं। रिस्क ले रहे हैं तो केवल ऐसे ही रिस्क नहीं ले रहे हैं, पहले किस तरह के समस्याएँ आ सकती हैं और उस समस्याओं का निवारण कैसे होगा, ये पूरी स्ट्रैटेजी इनकी प्लान्ड रहती है, ठीक है। तो इनका विजन जो होता है स्ट्रैटेजिक होता है। फिर बात आ रही है आत्मविश्वास, बिल्कुल इनमें भरपूर आत्मविश्वास होता है कि हम कर सकते हैं, और आत्मविश्वास इसलिए होता है क्योंकि उस पर ये प्रॉपर वर्क करते हैं, ठीक है, पूरे टाइम काम करते हैं। फिर बात आती है निर्णय लेने की क्षमता, ये परफेक्ट डिसीजन मेकर होते हैं, इनमें इतनी क्षमता होती है क्योंकि ये मार्केट रिसर्च करते हैं, चीज़ों को पढ़ते हैं, ज्ञान अर्जित करते हैं और उसके बाद डिसीजन लेते हैं। तो ये एक निर्णय लेने की क्षमता होती है क्योंकि इनमें एक अच्छा कॉन्फिडेंस भी पाया जाता है। साथ ही साथ इनके स्ट्रैटेजिक विजन जो होते हैं इनको मदद करते हैं डिसीजन लेने में या निर्णय लेने में। अवसर की पहचान, बिल्कुल सही बात है, जो उद्यमी होते हैं ये अवसरवादी होते हैं, जहाँ इनको अवसर मिला ये वहाँ से आइडिया इन्होंने निकाला और बस व्यवसाय शुरू कर दिया। उस कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा मॉडरेट या चेंज करके उसमें कुछ नयापन ला करके, तो हम कह सकते हैं ये इनको अवसरों की पहचान बहुत अच्छी होती है, ठीक है। फिर आती है बात विकास करने का ज्ञान, बिल्कुल कि कहाँ किस दिशा में कैसे विकास करेंगे, कहाँ कौन कौन से एरियाज़ में विकास की संभावना है, इन सब चीज़ों का ज्ञान इनको अच्छा रहता है। फिर बात आती है सकारात्मक सोच, ये लोग पॉजिटिव थिंकिंग के साथ आगे बढ़ते हैं, नेगेटिव थिंकिंग्स को ये अवॉइड करते हैं या छोड़ते चले जाते हैं, क्योंकि अगर हम पॉजिटिव रहेंगे या अगर हमारे में सकारात्मकता रहेगी तभी हम क्या कर पाएंगे, हमारे साथ चलने वाले लोगों को भी क्या कर पाएंगे, सकारात्मक एक सोच दे पाएंगे और सकारात्मकता से अपने जो उद्देश्य हैं उसकी तरफ आगे बढ़ पाएंगे। तो ये इनकी जो सोच होती है बेसिकली एक सकारात्मक सोच पे ये लोग आगे बढ़ते हैं। अगला बिंदु कहता है कार्य करने की आदत, बिल्कुल ये क्रिएटिव लोग होते हैं, they are creative people, है ना, कि कोई चीज़ है उसको और अधिक आकर्षित और अधिक आकर्षक और क्रिएटिव कैसे बनाया जाए, तो ये क्रिएटिव पीपल होते हैं। और इनकी एक ड्रीमिंग हैबिट होती है। ड्रीमिंग हैबिट मतलब सोते सोते ड्रीम करने वाली वो वाली ड्रीमिंग हैबिट नहीं, सोचना, थिंकिंग, है ना, मतलब दूर की सोच रहती है कि अभी ये मार्केट का एनवायरनमेंट या वातावरण ये है, हो सकता है कुछ दिन में ये कैसा पलटे, सिनेरियो कैसे चेंज होगा, मार्केट में कस्टमर की नीड्स क्या रहेंगी, है ना, किस तरीके से मार्केट चेंज होगा, आगे आने वाले समय में क्या-क्या परिवर्तन आ सकते हैं, तो ये सब ये लोग एक स्ट्रैटेजी के थ्रू प्लान करते हैं, या हो सकता है इनकी सोच रहती है, थिंकिंग रहती है जो ड्रीमिंग के अंदर हम लेते हैं। और इनमें नेतृत्व की क्षमता होती है, बिल्कुल सही बात है। इनमें एक लीडरशिप क्वालिटी होती, तभी तो ये इतने सारे लोगों को अपने साथ लेके चलते हैं जो उनकी बातों से सहमत होते हैं। अब इतने सारे लोगों को अपने साथ लेके चलना जो उनकी बातों से सहमत है, ये कम बड़ी बात नहीं है, क्योंकि सबकी सोच अलग है, सबकी सोचने का तरीका अलग है। लेकिन कहीं आपसे अगर इतना बड़ा ग्रुप जुड़ा हुआ है और आपकी बातों से सहमत है, मतलब आपकी बातों में कहीं ना कहीं दम है। और अंतिम है नेटवर्किंग कला, बिल्कुल सही बात है, इतने बड़े उद्यम को चलाना है तो कोई एक व्यक्ति अकेला इतने बड़े उद्यम को तो नहीं चला सकता, तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे इनमें जो नेटवर्किंग की कला है कि अलग-अलग स्तर पर अलग-अलग लोगों से किस तरीके से जुड़ा जाए जिससे कि आसानी से काम को एकदम आ, क्या कह सकते हो उसे, आसानी से किसी भी कार्य को सॉफ्टली स्मूथली निकाला जा सके, ये उस तरह के कार्य करना जानते हैं, क्योंकि इनकी नेटवर्किंग जो है बहुत ही तगड़ी होती है। तो बच्चों इस तरीके से हमने उद्यमिता विकास को जाना और एक विकसित उद्यमी में कौन-कौन से पंद्रह गुण होने चाहिए उसके बारे में हमने चर्चा करी।